क्या कोई चाय बनाने से इनकार करने पर किसी की हत्या कर सकता है? यकीन तो नहीं होता, लेकिन ये सच है, घटना हुई है बिहार के आरा जिले में। आरोपी Lalu Yadav ने अपनी पत्नी का तेजधार हथियार से सिर धड़ से अलग कर दिया, फिर छोटे छोटे बच्चों को भी काट डाला। Lalu Yadav ने यूं दिया घटना को अंजाम। आई जानते हैं विस्तार से।
आरा का खूनी खेल, एक परिवार का अंत। यह कहानी है बिहार के आरा जिले के मिल्की गांव की, जहां एक खौफनाक और दर्दनाक घटना ने पूरे इलाके को सन्न कर दिया। Lalu Yadav, एक साधारण दिखने वाला व्यक्ति जो परिवार के साथ सामान्य जिंदगी जी रहा था, अचानक कुछ ऐसा कर बैठा जिसने सबको हिलाकर रख दिया। मंगलवार की रात एक आम रात जैसी ही लग रही थी, जब लालू ने अपनी पत्नी सीमा देवी से चाय बनाने को कहा। शायद ये बात किसी के लिए मामूली सी हो, लेकिन सीमा ने चाय बनाने से इनकार कर दिया। बस यहीं से शुरू हुआ एक ऐसा खून खराबा जो किसी ने सोचा भी नहीं था। गुस्से से पागल हो चुका लालू अपनी पत्नी के इनकार से बेकाबू हो गया। उसने बिना सोचे समझे पास पड़ी खंती, मिट्टी खोदने का औजार उठाई और अपनी पत्नी के सिर पर जोरदार वार कर दिया। सीमा का सिर धड़ से अलग हो गया और खून चारों तरफ फैल गया। लेकिन ये खून खराबा यहीं खत्म नहीं हुआ। लालू, जिसका दिमाग खून से सन चुका था, बदहवासी में अपने मासूम बच्चों की ओर बढ़ा। उसकी आठ साल की बेटी सौम्या और महज छह महीने का बेटा दीदवंत दोनों ही उस रात अपनी मासूमियत के साथ सो रहे थे। लेकिन उनके पिता ने निर्दयता से पहले बेटी और फिर बेटे पर ताबड़तोड़ वार करके उनकी जान ले ली। पूरे गांव में जैसे मातम छा गया। लालू ने मर्डर के बाद अपने ससुराल में फोन किया और इस खौफनाक कांड की जानकारी दी। उसके दो और बच्चे, मनी साल और सोनाक्षी थ्री साल, दो दिन पहले अपनी बुआ के घर चले गए थे, इसलिए उनकी जान बच गई। घटना के बाद लालू मौके से फरार हो गया, जिस लेकिन पुलिस को इस घटना की जानकारी मिलते ही पूरे इलाके में तलाश शुरू कर दी गई। कुछ ही समय बाद पुलिस ने लालू को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस और फॉरेंसिक टीम ने घटनास्थल से सबूत इकट्ठे किए और जांच में यह बात सामने आई कि लालू मानसिक रूप से अस्वस्थ था। क्या कोई इतना निर्दय हो सकता है कि चाय बनाने से इनकार करने पर अपने ही परिवार का खात्मा कर दे? ये सवाल पूरे इलाके में गूंज रहा है, लेकिन इस खौफनाक घटना ने सभी को सदमे में डाल दिया है। पुलिस मामले की गहन जांच कर रही है, लेकिन इस कहानी के पीछे की वजह ने हर किसी को सोचने पर मजबूर कर दिया है। आखिर क्या था वो पल जिसने एक इंसान को हैवान बना दिया?